हेलो डियर फ्रेंड्स, ये वीडियो में हम डिस्कस करने वाले 12th class important grammar question जो आपको एग्जाम में आने का ही चांसेस है और वही क्वेश्चन आएगा। आपको समझना है कि सबसे पहले 10 मार्क्स का ग्रामर आपको हिंदी में आने वाला है जो सबसे लास्ट में होगा। अभी जो मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ ना, ये 2023 जुलाई 2023 का क्वेश्चन पेपर है, जिसमें सबसे पहला क्वेश्चन क्या आता है, जरा ध्यान देंगे सब लोग। यहाँ पर है काल परिवर्तन। क्या है मतलब कोई भी चार क्वेश्चन होएंगे डियर फ्रेंड्स, 1 2 3 4, कितने होएंगे? 1 2 3 4, कितने होएंगे? 1 2 3 4। डन एवरीवन। जिसमें से आपको कोई भी दो लिखना है, जैसे अपूर्ण वर्तमान करना है, पूर्ण व भूतकाल करना है, सामान्य। इसका डिटेल वीडियो मैंने बनाया हूँ आंसर के साथ में, 16 से 17 मिनट का वीडियो है, देखोगे फायदा रहेगा उसका, आप फिर उसके बाद में क्या कर सकते हो, आंसर दे सकते हो। ये वीडियो में मैं सिर्फ और सिर्फ डिस्कस करूंगा टॉपिक, मतलब कौन से क्वेश्चंस आते हैं। पहला क्या है, काल परिवर्तन। जोर से बोलोगे काल परिवर्तन क्या है। क्वेश्चन नंबर 5 अ में क्या आएगा, काली परिवर्तन। अ में मतलब सेकंड, पांचवा सेकंड जो ग्रामर है वो तुम्हारा है अलंकार। क्या है, अलंकार। मोस्टली हार्डली तुम्हारे छः बारह से तेरह क्वेश्चन है। मोस्ट इंपॉर्टेंट अलंकार क्या मैंने वीडियो अपलोड किया हूँ, उसको देखना। और एक जो पूरा मोस्ट ग्रामर क्वेश्चन है इसका आंसर आपको देना आना चाहिए। अगेन चार क्वेश्चन आएंगे, आपको सिर्फ और सिर्फ दो ही लिखना है। कितना लिखना है, 2 क्वेश्चन लिखना है, उससे ज़्यादा नहीं लिखना है। तो आपको क्या मिलेंगे, पूरे मार्क्स मिल जाएंगे। Done sir, done. Then question number E, यहाँ पर आपको है रस पहचानना है। रस में भी ऑलमोस्ट आपका ये, अ, पोएम सेक्शन का ग्रामर है, तो इसके ऊपर भी हम लोग ने बहुत अच्छे से डिटेल वीडियो बनाया है, रस क्या होता है। और जो एकदम रिसेंटली मेरा जो वीडियो अपलोड हुआ है रस का, मतलब पूरा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का, सारे जितने भी क्वेश्चन है रस के हम लोग ने क्या कर लिए, कवर कर लिए। देखोगे तो आप लोग को उसका आंसर मिल जाएगा। थर्ड टॉपिक समझ में आ गया रस। फोर्थ में आपका आता है मुहावरे, जो ये कोई ग्रामर का पार्ट नहीं है, इसके लिए आपको थोड़ा सा याद करना पड़ेगा, ठीक है। मतलब पहला उसका मीनिंग लिखना है, उसके बाद में उसका एक कोई सेंटेंस बना देना है। Done everyone. Question number E भी हो गया। अब लास्ट में जो ऊ आता है वो होता है शुद्धकरण। चार क्वेश्चन होते हैं, सबसे जो सही मतलब उसमें क्या-क्या गलत है वो सही करके आपको लिखना है। तो यह ऐसा ग्रामर है डियर फ्रेंड जहां पर आपको 10 में से 10 पूरे मार्क्स मिल जाएंगे, लेकिन थोड़ा सा आप लोग को क्या करना है, प्रैक्टिस कर लेना है। क्या करना है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ये काल परिवर्तन, ठीक है, मैंने डिटेल वीडियो बनाया काल परिवर्तन का। अगर आप लोग देखोगे ना, जितना मैंने अगर आप लोग के साथ में शेयर किया हो उतना भी अगर आप लोग कर लोगे ना तो आपका काम बन जाएगा डियर फ्रेंड्स। अगर वो वीडियो नहीं देखने तो इसी में आप लोग क्या कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले लो और इतना तो ग्रामर करो, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इतना ही आएगा, इससे ज़्यादा कुछ भी बाहर का आने वाला नहीं है। तो जल्दी से जल्दी आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो, या तो पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो मेरे टेलीग्राम या व्हाट्सएप ग्रुप पर आप लोग क्या हो जाओगे, ज्वाइंट हो जाओगे।
क्वेश्चन विथ आंसर मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है। और एक्सप्लेनेशन मैंने किया हूँ, एक सेपरेट वीडियो बना है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का, वहाँ से आप लोग देख सकते हो। 10 मार्क्स का ग्रामर है डियर फ्रेंड्स, जो आपको डेफिनेटली हिंदी में मिलेगा ही मिलेगा। सिर्फ याद, और ऐसा ग्रामर है याद करना है आपको, कुछ भी दिमाग नहीं लगाना है, याद करोगे कैसा क्या करना है मैंने पूरा बताया हूँ। अलंकार को बहुत ईजी है डियर फ्रेंड्स, इतना छोटा छोटा आंसर याद करने हैं। दृष्टांत अलंकार हो गया, देन उसके बाद में रूपक अलंकार हो गया, देन रूपक अलंकार हो गया। अगेन दिख रहे, ऐसे छोटे छोटे आंसर ही याद करना है, कुछ ज़्यादा टफ नहीं और रिपीटेड ही हो रहे, कुछ ज़्यादा अलग से बाहर से नहीं आता है। ये भी पोएम का सेक्शन ही होता है। चलो हो गया, ये हो गया आपका कौन सा अलंकार हो गया, ठीक है। आप लोग आंसर चाहिए तो स्क्रीनशॉट ले लो या तो व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ जाओ। लास्ट क्वेश्चन है यहाँ का अलंकार का। अब है आपका रस। रस दिखने में बहुत टफ है, लेकिन जब आप इसके क्वेश्चन याद करोगे तो आप लोग को पूरे मार्क्स मिलेंगे। ये देख सकते हैं आप लोग, खाली ये लिखना बस, विविध श्रृंगार रस, देन शांत रस, ये क्वेश्चन दिया रहेगा। समझना है तो वीडियो अपलोड है या तो याद कर लो। ओके, देखो रिपीट हो रहा है ना, देख सकते हैं आप लोग। चलो ऑलमोस्ट मुझे लग रहा है कि सारे बच्चे इसको स्क्रीनशॉट ले रहे होंगे, और जो जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ वो 101% करके जाओ, यही आने वाला ग्रामर, इसके बाहर का ग्रामर कुछ भी नहीं आएगा, डोंट वरी, ठीक है। पढ़ के जाना है, ग्रामर को पढ़ के जाना है, समझना है तो समझ लो, रट्टा मार लोगे सेम क्वेश्चन आएगा, जैसे कि आपको सिर्फ आंसर लिखना और कुछ भी नहीं करना है। अब लास्ट है आपका मुहावरे, क्या है मुहावरे, इसके ऊपर भी हम लोग ने ऑलरेडी डिटेल वीडियो बनाई, देख लेना, ठीक है। मुहावरे का मतलब तो आपको पता ही है, तो भी अगर स्क्रीनशॉट चाहिए तो ले सकते हैं आप लोग। बहुत इजी क्वेश्चन है डियर फ्रेंड, 10 मार्क्स का ग्रामर है, जहाँ पर आपको पूरे 10 में से 10 मिलने के चांसेस है अगर आप अच्छे से लिखोगे तो।
अभी लास्ट टॉपिक है आपका, दैट इज़ अ शुद्धकरण, तो उसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आपको एक ही वीडियो में पूरा काम हो जाएगा। और डिटेल वीडियो जो मैंने बनाया 16 मार्क्स, 16 से 17 मिनट का वीडियो है, वो देखोगे तो और बहुत ज़्यादा यूजफुल है। उसमें तो मैंने पूरा एक्सप्लेनेशन दे दिया, समझो वो वाला वीडियो ज़रूर देख लेना, ठीक है। Okay, so thank you so much. अगर इसका पूरा पीडीएफ चाहिए तो आप फटाफट मेरे व्हाट्सअप या टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन हो जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye.